हाई फैमिली आज देखिए मैं आया हूँ मुंबई से काड़ी लेके मेरा और आया हूँ पुना में और वो भी हड़पसर में और यहां का होटल अभी आपको मैं दिखा जाओ कितना यूनिक और कितना बढ़िया और चालेंज आज का चालेंज और मुझे जो ठाली मिलने वाला है अरे बाबरे क्या बोलू मैं बहुत बढ़िया है वह आपको दिखाता हूँ आप यह पहले आजाओ यह होटल देखो यह होटल का नाम देखके आप खुश हो जाओगे देखिए क्या बात है कितना बढ़िया होटल मावला में आया वह जो है हड़पसर पुना में और यहाँ पे मुझे मिलने वाला है कुछ यूनिक और एकदम बढ़िया अभी वह भी आपको बता देता हूँ कि क्या मिलने वाला है मुझे मटन संब्राट ठाली बहुत बढ़िया थाली अभी मटन का थाली खाने के लिए मैं मुंबई से आया हूँ पुना अभी वह कैसा बनेगा और कुछ यूनिक डिश में बनने वाला है वह मैं आभी नहीं बताऊंगा आपको थाली जबी आएगा तभी दिखाऊंगा और उसका टेज़ भी करके दि देखो और मेरा मटन समराठ ठाली देखो आजाओ अगर देखिये अभी मैं भी थोड़ा सा ठंडा हो गाया बहुत बहुत गर्मी है भार आजाओ देखिये ये आहाहा अगर दिल खुश हो गया तो अभी थोड़ी देर में थोड़ा वेट करो थोड़ी देर में मेरा ठाली दिखाऊंगा और चैलेंग भी दिखाऊंगा क्या है क्या ने आप लोग यहां पे कई पे भी आसपास हो हडपसर में होटल मावला के आसपास तो यहां पे एक बार विजिट जरूर करना आप ल वोटन मावला के अंदर पहुच गया और मेरा चैलेंज क्या होगा यहां के ओनर है हर्चल तुपे जी अभी वह उन्होंने मेरे लिए स्पेशल कुछ लाया तो आजाए तो देखिए क्या है यह कमेंड में जरू बताना यह क्या है और मुझे थाली जो मैंने बोला था मटन सम मुझे इसमें मिलने वाला है तो हर्चल जी अभी यह इसमें कितने आइटम होंगे तरीबन यहां पर कई भी नजदिक हो तो यहां पर टेस्ट करने के लिए एक बार जरू आना अभी पांच लोग का धाली मैं अखेला चैलेंज करने वाला हूँ तो यह अभी मेरा थाली ब बन जाएगा तो मैं आपको इसका दिखाऊंगा कैसा ही क्या और टेस्ट भी बताऊंगा तो फाइनली मेरा मटन संब्रा ठाली रेडी हो गया है और देखिए इसमें कितने आइटम कम से कम 21 आइटम है इसमें अभी मैं आपको थोड़ा-थोड़ा मुझे जितना पता है मैं आ आपकानी तंगडा तंदूरी यह भी तंगडा तंदूरी है यहाँ पे भी तंगडा बिर्यानी तंदूरी बोलते है इसको और यहाँ पे देखे बौईल एग है यहाँ पे मटन का एक डिस है यह मटन चाप है यह मटन खिमा बाउल है अब यह पूरा मैं टेस्ट करूंगा लेकिन आपको पहले बता देता हूँ यह मटन काला रस्सा है यह मटन पांड़ा रस्सा है मटन तामड़ा रस्सा है यह मटन सुका है यह मटन आलनी है यह मटन बिर्यानी है यह वजड़ी है और यह मटन आलनी राइस बराबर और यह मटन खरड़ा और यहाँ पर देखिए य यह बाजर की भाकरी और यहां पर है ज्ञारी की भाकरी कुछ और यहां पर है चपाटी तो चलो मैं पहला टेस्ट करता हूं बाजिर के भाक्री से अब टेस्ट क्या करूँ इसमें से चलो यह वाव वाव बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया टेस्ट है अभी देखिए अब यह पूरा का पूरा मैं खाते लोगंगा बहुत टाइम लगा खाने में मैं दो तिन चीज़ टेस्ट करके बता जिता आपको यह मटन आईनी है बहुत बढ़िया हुए एकदम प्रॉपर पग गाये एकदम मस्ट हो गया यह भिर्यानी है अब यह सबका टेक मैं करूंगा और अराम से बेट के खाऊंगा अब यह जितना महिने खाया हो बहुत बढ़िया टेट है तो आप लोग यहां पर कई पर भी नजदिक हो तो यह एक बार ट्राइ करने के लिए जरूर आ जाना यह 2600 रुपे का थाली है और यहां कम से कम 5 लोग खा सकते हैं बाकी यह मटन बिटन इसमें जितना है उतना मिलेगा और यह बाकी का जो भी रसा है वो आपको अनलिमिटेड मिलेगा मतलब 5 की जगद 10 लोग भी आराम से खा सकते हैं तो यहां पर एक बार विजिट ज़रूर द क्यासी नेश्ट और यूनिक डिश्क के साथ बाई